Hello everyone, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं cardiac arrhythmias के बारे में। तो cardiac arrhythmias क्या होते हैं, किस पेशेंट में हो सकते हैं, उसके साइंस और सिम्टम्स क्या होते हैं और इसको किस तरह से ट्रीट करते हैं, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे। सबसे पहली बात की cardiac arrhythmias को इर्रेगुलर हार्ट बीट ऐसे भी कहा जाता है। इर्रेगुलर हार्ट बीट का मतलब हम एक कह सकते हैं कि उस पेशेंट का जो दिल है या फिर जो हार्ट है वो ठीक तरह से बीट नहीं हो रहा है, ठीक तरह से धड़क नहीं रहा है। इसका मतलब उस पेशेंट की दिल की जो धड़कन है वो ज़रूरत से या तो कम है या फिर ज़रूरत से ज़्यादा है। और उस पेशेंट में दिल की धड़कन, जिसको कि हम इंग्लिश में हार्ट रेट ऐसे भी वो बोलते हैं, तो अगर ये हार्ट रेट सौ एक मिनट में सौ से ज़्यादा आ रहा है तो इसको हम टैकीकार्डिया बोलते हैं। और अगर ये हार्ट रेट एक मिनट के अंदर साठ से कम है तो फिर उस पेशेंट में ब्रैडीकार्डिया की कंडीशन है ऐसे कहा जाता है। तो हमारा हार्ट रेट नॉर्मली साठ से लेकर के सौ के बीच में होना चाहिए एक मिनट के अंदर। अगर ये सौ से ज़्यादा है तो इसको टैकीकार्डिया बोलते हैं, अगर साठ से या फिर सिक्सटी से कम है तो फिर इसको ब्रैडीकार्डिया से कहा जाता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि cardiac arrhythmias किस कारणों की वजह से होता है या फिर इसके कॉजेज़ क्या है इसके बारे में। सबसे पहली बात तो हमारे दिल के अंदर जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है उस इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी का ठीक तरह से आगे कंडक्शन ना होना, ये सबसे प्रमुख कारण होता है जिसकी वजह से उस पेशेंट में cardiac arrhythmias होते हैं। तो इस तरह के इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज़ को हैम्पर करने वाले, बुरी तरह से डैमेज करने वाले जो कारण होते हैं वही इस मेडिकल कंडीशन को बनाने वाले भी कारण होते हैं, जैसे कि हार्ट अटैक होना, कोरोनरी आर्टरी की कोई बीमारी होना, कार्डियोमायोपैथी की कंडीशन होना, इसके साथ साथ लॉन्ग स्टैंडिंग डायबिटीज़ होना, ब्लड प्रेशर का बहुत ज़्यादा लंबे समय से बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ होना, या फिर अगर रिसेंट कंडीशन में बात करें तो किसी पेशेंट को अगर कोविड नाइन्टीन है तो उसके अंदर भी cardiac arrhythmias हो सकते हैं। इसके साथ साथ किसी पेशेंट में अगर हाइपरथायरॉयडिज्म की प्रॉब्लम है तो उस पेशेंट में भी cardiac arrhythmias हो सकते हैं। अगर कोई पेशेंट स्मोकिंग करता है काफ़ी लंबे समय से तो उसमें भी cardiac arrhythmias हो सकते हैं। इसके साथ साथ स्ट्रेस का होना या फिर एंग्जाइटी का होना, ड्रग एब्यूज़ की आदत होना और हमारी बॉडी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स का इम्बैलेंस होना, ये कुछ प्रमुख कारण हैं जिनकी वजह से उस पेशेंट में cardiac arrhythmias हो सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे cardiac arrhythmias की वजह से उस पेशेंट में क्या सिम्टम्स आते हैं इसके बारे में। सबसे पहले उस पेशेंट को सीने के अंदर दर्द होता है, इसके साथ साथ उस पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होती है, दिल की धड़कन का ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाना या फिर ज़रूरत से ज़्यादा कम हो जाना, ये भी एक लक्षण होता है cardiac arrhythmias के पेशेंट में। इसके साथ साथ उस पेशेंट को सीने में दर्द होना, सांस लेने में तकलीफ होना, सीने के अंदर फ्लटरिंग जैसे साउंड्स ऑन ऑस्कल्टेशन सुनाई देना, घबराहट महसूस होना, बेचैनी महसूस होना, पेशेंट को डर जैसा लगना, इसी के साथ साथ उस पेशेंट में थकावट महसूस होना, चक्कर आना या पसीने छूटना, ये भी कुछ लक्षण हैं जो कि उस पेशेंट में cardiac arrhythmias की वजह से देखे जा सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे cardiac arrhythmias को डायग्नोस कैसे करते हैं इसके बारे में, यानी कि डायग्नोसिस के बारे में। सबसे पहले तो हम उस पेशेंट में ईसीजी या फिर ईकेजी कर सकते हैं।
इसके साथ साथ उस पेशेंट में होल्टर मॉनिटरिंग भी की जा सकती है। इसके साथ साथ उस पेशेंट में टू डी इकोकार्डियोग्राफी करना या फिर स्ट्रेस टेस्ट करना, ये भी कुछ टेस्ट है जो कि किए जा सकते हैं। इसके बाद उस पेशेंट में इलेक्ट्रोफिजियोलॉजिकल टेस्टिंग और मैपिंग भी कर सकते हैं, जिसकी वजह से हम उस पेशेंट में कार्डियक arrhythmias को डायग्नोस कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे cardiac arrhythmias के ट्रीटमेंट के बारे में, यानी कि इलाज के बारे में। Cardiac arrhythmias का इलाज या फिर ट्रीटमेंट इस बात पर डिपेंड करते हैं कि उस पेशेंट में टैकीकार्डिया है या फिर ब्रैडीकार्डिया है, मतलब कि दिल की धड़कन काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हुई है या फिर काफ़ी ज़्यादा कम हुई है। अगर उस पेशेंट में टैकीकार्डिया है तो उसकी ट्रीटमेंट अलग होती है और अगर ब्रैडीकार्डिया है तो उसकी ट्रीटमेंट अलग होती है। और अगर किसी पेशेंट में cardiac arrhythmias होने के बावजूद कोई भी लक्षण या फिर साइंस और सिम्टम्स नहीं आ रहे हैं तो फिर उस पेशेंट में कोई भी ट्रीटमेंट देने की भी ज़रूरत नहीं होती। लेकिन अगर किसी पेशेंट में cardiac arrhythmias की वजह से काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंट सिम्टम्स आ रहे हैं तभी उस पेशेंट में ट्रीटमेंट देने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर हम cardiac arrhythmias के लिए जो ट्रीटमेंट दी जाती है उसकी बात करें तो इसके अंदर हम उस पेशेंट को मेडिकेशंस देते हैं, कुछ प्रोसीजर्स भी की जाती हैं। प्रोसीजर्स के अंदर उस पेशेंट में कैथेटर प्रोसीजर्स कर सकते हैं, इसके साथ साथ कुछ थेरेपीज दी जाती है और कुछ सर्जिकल ऑप्शंस भी होते हैं जिनको इस इस तरह के पेशेंट के अंदर दिया जाता है या फिर किया जाता है। सबसे पहले हम बात करेंगे मेडिकेशंस के बारे में। तो मेडिकेशन उस पेशेंट को कौन सी देनी है ये इस बात पर डिपेंड होता है कि उस पेशेंट में टैकीकार्डिया है या फिर ब्रैडीकार्डिया है। टैकी arrhythmias के पेशेंट में मेडिकेशंस अलग दिए जाते हैं और ब्रैडी arrhythmias के पेशेंट में मेडिकेशंस अलग दिए जाते हैं। इसके अंदर उस पेशेंट को खून को पतला करने वाली दवाई दी जाती है। इसके साथ साथ दिल की धड़कन या फिर हार्ट के रेट को कंट्रोल करने वाले मेडिकेशंस भी दिए जाते हैं। इस ड्रग्स को देने के दौरान इस बात का ख्याल रखा जाता है कि पेशेंट को टैकीकार्डिया है या फिर ब्रैडीकार्डिया है या फिर उसके साथ साथ कुछ कॉम्प्लिकेशंस है या फिर कुछ कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो सकते हैं क्या, इसके क्या चांसेस है। इन सब बातों को ध्यान में रखकर ही इस तरह के पेशेंट में ड्रग को चॉइस किया जाता है या फिर ड्रग को चूज़ किया जाता है। इसके बाद सेकेंड लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होती है, वो होती है थेरेपीज़। थेरेपीज़ के अगर हम बात करें तो इसके अंदर हम उस पेशेंट को वैगल मैन्यूवर्स दे सकते हैं, जिसके अंदर कि उस पेशेंट की वैगस नर्व को एक्सटर्नली स्टिमुलेट करने का काम किया जाता है। इस तरह के पेशेंट में हम कार्डियोवर्जन भी दे सकते हैं। कार्डियोवर्जन्स के अंदर दो तरह के कार्डियोवर्जन्स होते हैं, एक तो होता है मैकेनिकल कार्डियोवर्जन, एक होता है केमिकल कार्डियोवर्जन। मैकेनिकल कार्डियोवर्जन के अंदर हम उस पेशेंट को कुछ एक्सटर्नल डिवाइसेस का सहारा लेकर के कार्डियो कार्डियोवर्जन करते हैं। कार्डियोवर्जन करना मतलब कि उस पेशेंट के दिल की धड़कन को या फिर हार्ट रेट को फिर से एक बार नॉर्मल कंडीशन पर लेके आना। तो ये कुछ मशीन्स के सहायता से भी किया जा सकता है और कुछ मेडिसिन्स या फिर कुछ ड्रग्स के सहायता से भी किया जा सकता है। जो कार्डियोवर्जन मशीन्स के सहायता से क्या करते हैं उसको मैकेनिकल कार्डियोवर्जन ऐसे बोलते हैं, जैसे कि हम डिफिब्रिलेटर का इस्तेमाल करके उस पेशेंट में कार्डियोवर्जन कर सकते हैं। इसके बाद जो कार्डियोवर्जन हम कुछ इंजेक्शन का और कुछ ड्रग्स का इस्तेमाल करके करते हैं उसको हम केमिकल कार्डियोवर्जन ऐसे बोलते हैं, जैसे कि इंजेक्शन अमियोडेरोन, इसको इस्तेमाल करके भी कार्डियोवर्जन किया जाता है और इसको हम केमिकल कार्डियोवर्जन ऐसे भी कह सकते हैं। कैथेटर प्रोसीजर्स के अंदर हम उस पेशेंट में कैथेटर एब्लेशन कर सकते हैं, इसी के साथ साथ पेसमेकर इम्प्लांटेशन भी कर सकते हैं। इसके अलावा आईसीडी इंस्ट्रूमेंट्स का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। आईसीडी का मतलब होता है इम्प्लांटेबल कार्डियोवर्टर डिफिब्रिलेटर्स।
इसके साथ साथ कुछ मेज प्रोसीजर्स भी होते हैं, इनका भी इस्तेमाल cardiac arrhythmias के पेशेंट में कर सकते हैं। और फाइनली इस तरह के पेशेंट में कोरोनरी बाईपास सर्जरी भी की जा सकती है। So this was in short about the cardiac arrhythmias. Thanks for watching this video till then. Thank you very much.